हेलो सो मैं ना विजय सो इंडिया में दिवाली की सेल स्टार्ट हो चुकी है, जहाँ पे Amazon ने लगा दिया अपना Great Indian Festival और यहाँ पे मेरे पास में आपके लिए लैपटॉप ही लैपटॉप चार यहाँ पे है, दो पीछे पड़े हैं और चार नीचे साइड में पड़े हैं, टोटल टेन Laptops हो गए। ये वो टॉप टेन Laptops है जो कि मुझे सेल में सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगे, सबसे तगड़े वाले डिस्काउंट के साथ में। ये दिवाली वाली जो ऑनलाइन सेल होती है ना, साल की सबसे बड़ी ऑनलाइन सेल होती है और यहाँ पे बहुत सारी तगड़ी लैपटॉप की डील्स है। सबके बारे में आज बात करने वाले हैं अलग अलग प्राइस सेगमेंट में और सारे ही Laptops के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में आपके लिए ऐड कर लूंगा ताकि आप आसानी से उन्हें परचेज कर सकें। And having said that, let's get started. सबसे पहले दोस्तों मैं एक चीज क्लियर करना चाहूंगा कि आज सेल का फर्स्ट डे है और ये जो सारे ही टॉप टेन Laptops मैं इस video में आपके साथ में शेयर कर रहा हूं, ये आज के दिन मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहे हैं, लेकिन कल अगर इससे भी अच्छा कोई लैपटॉप आता है तो उसका लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, because cell तीन चार दिन की है, Laptops नए नए रोज ऐड होते जाते हैं, रोज प्राइजेस चेंज होती जाती है, किसी की बढ़ जाएगी किसी की कम हो जाएगी, तो उस लिस्ट को जरूर से आप चेकआउट कर लीजिएगा एक बार। ऐसा नहीं है कि ये जो मैंने टेन Laptops आपको बता दिए ये बहुत ज़्यादा अच्छे Laptops है, बाकी के Laptops खराब है, लेकिन ये वाले मेरे पर्सनल फेवरेट है प्राइस को कंसीडर करते हुए। ऐसे में नंबर वन पे हमारे पास में आता है ये लैपटॉप, मैंने अभी तक रिव्यू भी नहीं करा है, पहली बार मैंने इसको देखा और मतलब फैन हो गया इस लैपटॉप का प्राइस को कंसीडर करते हुए। एमएसआई का मॉडर्न 14 लैपटॉप, जहां पे मेरे पास में है इसका Core i3 वाला वर्जन। नंबर वन पे मैं रैंक करना चाहूंगा इसके राइजन वाले वर्जन को, जो कि सेल में मिल रहा है three nine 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 zero का, मतलब चालीस हजार से दस रुपए कम। मोबाइलों के केस में यहाँ पे एक रुपया कम कर देते हैं, Laptops के केस में यहाँ पे दस रुपए कम रखते हैं। और चालीस हजार का ये लैपटॉप है with the Ryzen five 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 double zero U processor. ये same Core i five eleven generation वाली परफॉर्मेंस आपको निकाल के दे देगा। तगड़ा परफॉर्मिंग लैपटॉप है और यहाँ पे एट जीबी की रैम रखी गई है इसके साथ में, along with two fifty six GB of S S D. One more thing, इस लिस्ट में जितने भी Laptops मैंने यहाँ पे कवर करे हैं सारे एस एस डी के साथ में आते हैं, because laptop में भले ही आपको रैम कम मिल जाए लेकिन एस एस डी अगर नहीं होगी ना तो लैपटॉप मतलब सुपर स्लो होने वाला है। हार्ड डिस्क के ज़माने चले गए दोस्तों। ऐसे में ये लैपटॉप अपने साथ में eight G B, two fifty six G B, Ryzen five, Windows pre install, Windows का लेटेस्ट वर्जन इलेवन देखने के लिए मिल जाता है। कीबोर्ड के अंदर यहाँ पे बैकलाइट भी देखने के लिए मिल जाती है इस प्राइस सेगमेंट में दोस्तों, मतलब बहुत ही कमाल की बात है। वन पॉइंट थ्री के जी का इस लैपटॉप का सिर्फ वेट है, तो मुझे ये डील मतलब सुपर अमेजिंग लगी। नंबर वन पे यहाँ पे एमएसआई का मॉडर्न फोर्टीन लैपटॉप, चालीस हजार से अगर प्राइस बढ़ के बयालीस तक भी चल जाता है, फोर्टी, फोर्टी टू, फोर्टी थ्री आप इस लैपटॉप को ले सकते हैं, उससे कम में मिलता है कार्ड डिस्काउंट वगैरह लगा के, तो और अच्छी बात है। सेकंड नंबर पे भी यहाँ पे एमएसआई का ही मॉडर्न फोर्टीन निकल के आ रहा है, जहाँ पे इसका I three वाला वर्जन thirty four thousand Indian rupees में, मतलब, थर्टी फोर थाउजेंड से दस रुपये कम आ, मिल जा रहा है आपको with the i three eleven generation processor. यहाँ पे एट जीबी की रैम और फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की एस एस डी मिलती है। जी हाँ, मतलब जो लास्ट वाला फर्स्ट नंबर पे जो मैंने कवर करा है उससे भी ज़्यादा एस एस डी मिलती है। और यहाँ पे दोनों ही Laptops राइजन वाले और इंटेल वाले I P S display के साथ में आते हैं। मैंने जितने भी लैपटॉप आजकल आज तक रिव्यू करें दोस्तों, मतलब 45 के अंदर, 45K के अंदर बहुत कम Laptops ऐसे होते हैं जो I P S display के साथ में आते हैं। इनफैक्ट अगर हम HP notebook 15 की भी बात करें, 55,000 का लैपटॉप है, उसमें भी I P S display नहीं है। तो ये जो दो Laptops है ना, मतलब नंबर वन पे आप कंसीडर कर सकते हो चालीस हज़ार के अंदर best pick definitely. Third number पे दोस्तों 50,000 के अंदर वाली रेंज में हमारे पास में HP का ProBook 450 G8, मतलब जनरेशन 8 लैपटॉप। इसमें यहाँ पे हमारे पास में इसका i three eleven generation वाला वेरिएंट है जो कि eight G B two fifty six G B configuration के साथ में आता है। अब ये लैपटॉप मैंने यहाँ पे क्यों लिया, because I three laptop तो आपको डेफिनेटली थर्टी फाइव थाउजेंड के अंदर अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे सेल के अंदर। ये इसलिए लिया because ये एक प्रोफेशनल सीरीज का लैपटॉप है, मतलब जो बिल्ड वगैरह होने वाली है ना यहाँ पे वो एकदम सुपर ड्यूरेबल होने वाली है। इन this case यहाँ पे मेटल यूज करा गया है। पोर्ट्स की अगर बात करें तो आपको टाइप सी भी देखने के लिए मिल जाएगा विद थंडरबोल्ट सपोर्ट, सारे ही पोर्ट्स हैं यहाँ पे। एंड इनफैक्ट यहाँ पे एक ईथरनेट पोर्ट भी दिया हुआ है फॉर लैन कनेक्टिविटी। तो super durable laptop business features के साथ में यहाँ पे HP ProBook लेके आ जाएगा along with front firing speakers. 43,000 मेरे ख्याल से वर्थ है अगर आपको एक प्रोफेशनल सीरीज का लैपटॉप चाहिए तो। और एल्स आप यहाँ पे MSI का मॉडर्न 14 ले सकते हैं जो कि अराउंड 34,000 इंडियन रुपीज में सेम स्पेक्स लेके आ जाता है। तो थर्ड नंबर पे यहाँ पे 50 के के अंदर वाली मशीन्स के अंदर HP ProBook 450 generation 8। और फोर्थ नंबर पे यहाँ पे हमारे पास में निकल के आता है डेल का ये इंस्पिरॉन 3511 लैपटॉप जो कि आता है अगेन इंटेल के Core i3 11 generation processor के साथ में, जहां पे हमें देखने के लिए मिल जाती है एट जीबी की रैम, फाइव ट्वेल्व जीबी की एस एस डी स्टोरेज। अब ये वाला जो लैपटॉप है ना वो वैसे मैं सोच रहा था कि इंक्लूड करूँ नहीं करूँ, because इसी रेंज में हमें लेनोवो का थिंकबुक भी देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन मैंने सोचा कि डेल का हमारी पूरी लिस्ट में एक भी लैपटॉप नहीं है और डेल के बहुत सारे फैंस भी हैं, तो यहाँ पे मैंने ये वाला लैपटॉप इंक्लूड कर लिया है। वैसे ये मैजिक रिकमेंडेशन तो नहीं है मेरी तरफ से, बहुत ही नॉर्मल सा लैपटॉप है। कुछ कंप्लेंट्स भी देखने के लिए मिली है इस लैपटॉप की, लेकिन अगर आपको डेल का ही चाहिए तो आप इस लैपटॉप को चूज कर सकते हैं। प्राइस रखी गई है इसकी 41,000 इंडियन रुपीज़। ऐसे 35,000 में भी आपको और अच्छे I three के Laptops मिल जाएंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मैं प्रोवाइड करा दूंगा। अभी हम बात करते हैं फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड वाली प्राइस रेंज के Laptops के बारे में, जहाँ पे नंबर वन पे मेरे पास में है यहाँ पे HP का Victus। ये मेरा personal favourite mid range gaming laptop है, मतलब इस प्राइस सेगमेंट के अंदर कोई भी और गेमिंग लैपटॉप इसको बीट नहीं कर सकता in terms of design and everything overall. Twelfth generation का रिव्यू दोस्तों एक दो दिन के अंदर मैं पोस्ट कर दूंगा अपने चैनल के ऊपर, लेकिन फिलहाल जो सेल में ऑफर में लगा है ना वो है इसका amazing Ryzen five five six double zero H series वाला प्रोसेसर। बेसिकली जो एच सीरीज वाले प्रोसेसर रहते हैं वो ज़्यादा हाई स्पीड वाले रहते हैं। यहाँ पे हमें इस लैपटॉप के साथ में चार जीबी का A M D Radeon R X five five zero zero M series processor भी देखने के लिए मिल जाता है फॉर अमेजिंग ग्राफिक वर्क। यहाँ पे आप अगर वीडियो एडिटिंग करते हैं, ग्राफिक डिजाइनिंग करते हैं, आराम से ये लैपटॉप अपनी ग्राफिक कैपेबिलिटीज के साथ में आपका काम संभाल लेगा। एट जीबी की रैम मिलती है, फाइव ट्वेल्व जीबी की एस एस डी मिलती है, अपग्रेडेबल भी है। और भी कोई क्वेश्चन है तो नीचे पूछ सकते हैं। जल्दी जल्दी मैं वीडियो बना रहा हूँ, सारी चीज़ें कवर नहीं कर सकता। विंडोज़ प्री इंस्टॉल्ड है, एम एस ऑफिस यहाँ पे home and student for life time आपको देखने के लिए मिल जाता है इस लैपटॉप के साथ में। वेट यहाँ पे थोड़ा सा हैवी रहेगा, अराउंड 2.4 केजीज का रहेगा। नॉर्मली 1.8 केजी का होता है कोई भी लैपटॉप 15 इंच का। ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा हैवी ड्यूटी लैपटॉप है तो थोड़ा सा डेफिनेटली आपको हैवी मिलने वाला है। तो अगर आपको ग्राफिक वर्क है, गेमिंग का वर्क है, आप इसको ले सकते हैं। या फिर अगर आपको आ, कम प्राइस में एक पावरफुल लैपटॉप चाहिए तो भी आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। प्राइस की अगर बात करें तो 53,000 से दस रुपये कम में <laughs> ये लैपटॉप Amazon के ऊपर अवेलेबल है। Link in the description. Second number पे हमारे पास में यहाँ पे लेनोवो का IdeaPad Slim 3। मेरे पास में इसका 11 जनरेशन वाला वेरिएंट है, लेकिन 12 जनरेशन वाला जो इंटेल का वर्जन है वो भी जस्ट अभी लॉन्च हुआ है, एकदम लेटेस्ट तड़कती भड़कती चीज़ है। और जिस प्राइस में मिल रही है वो सुपर अमेजिंग है। कुछ टाइम पहले 65,000 की थी, अभी 53,000 से दस रुपये कम में आपको मिल रही है Amazon dot com dot in के ऊपर। यहाँ पे दोस्तों एट जी बी की रैम मिल जाती है हमें, फाइव ट्वेल्व जी बी की S S D storage again. लेकिन एक चीज़ यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग है जो कि और किसी भी लैपटॉप में नहीं है, वो है 2 इयर्स वारंटी। तो 2 साल की वारंटी के साथ में ये लैपटॉप आता है, बेफिक्र होकर यूज़ कर सकते हो। हैवी ड्यूटी मशीन है और बहुत सारी वीडियोस में मैं इसको अपना personal favourite mid range laptop भी बता चुका हूँ, because durability next level है, काफ़ी अच्छा है। पोर्ट्स वगैरह भी देखने के लिए मिल जाते हैं अच्छे हमें इस लैपटॉप के साथ में, और लेनोवो का सपोर्ट भी इंडिया के अंदर अच्छा देखने के लिए मिल जाता है। और सेकंड नंबर पे Lenovo IdeaPad Slim 3 53,000 से दस रुपये कम। थर्ड नंबर पे हमारे पास में HP का HP Notebook 15G यहाँ पे आता है इंटेल के 12 जनरेशन प्रोसेसर के साथ में, जहाँ पे i5 12 जनरेशन इस्तेमाल करा गया है। एट जी बी की RAM again, five twelve G B की एस एस डी अगेन। ये वाला थर्ड नंबर पे इसलिए बिकॉज इसका प्राइस जो है ना वो Lenovo IdeaPad Slim 3 जो कि मैंने अभी जस्ट कवर करा उससे थोड़ा सा ज़्यादा है, 57,000 से दस रुपये कम में ये वाला अवेलेबल है Amazon के ऊपर। दूसरा यहाँ पे 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है। बाकी सारी ही चीज़ें Lenovo IdeaPad Slim 3 के जैसी ये लैपटॉप निकाल के देता है, including the ports, build quality, everything is just the same. Price slightly ज़्यादा है और यहाँ पे वारंटी एक साल की है। अगर आप HP लवर है तो आप इस लैपटॉप को कंसीडर कर सकते हैं, वरना Slim 3 is a better option. और फोर्थ नंबर पे भी हमारे पास में यहाँ पे लेनोवो का ही ThinkPad E14 laptop है, जो कि एक वर्क मशीन है। E14 यहाँ पे दोस्तों आता है बेटर फ्रंट कैमरा के साथ में, बेटर बिल्ड के साथ में, ज़्यादा पोर्ट्स के साथ में, जहाँ पे हमें बहुत सारे पोर्ट रिच ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। कैमरा शटर यहाँ पे हमें इस लैपटॉप के साथ में देखने के लिए मिल जाता है। ये वाला लैपटॉप इंडिया में अवेलेबल है सेल के ऊपर 55,000 से दस रुपए कम में। और ये वाला आता है AMD के Ryzen 5 5500U processor के साथ में, again with the eight G B of RAM, five twelve G B of S S D storage. Storage upgrade भी कर सकते हैं, रैम भी अपग्रेड कर सकते हैं। हैवी ड्यूटी ड्यूरेबल मशीन है, लेकिन यहाँ पे एक कौन है कि Ryzen 5 जो फिफ्थ जनरेशन वाला है वो एक साल पुराना प्रोसेसर हो चुका है। अभी हमें ट्वेल्थ जनरेशन प्रोसेसर्स भी देखने के लिए मिल रहे हैं and in fact HP Victus भी देखने के लिए मिल रहा है विच इज़ मोर पावरफुल. तभी ये वाला हमारी लिस्ट में फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड में फोर्थ नंबर पे निकल के आ रहा है। फिफ्टी टू सिक्सटी थाउज़ेंड में लास्ट हमारे पास में निकल के आ रहा है लेनोवो का थिंकबुक। ये वाला अगेन एक और बिजनेस सीरीज लैपटॉप है। जो बिजनेस सीरीज Laptops होते हैं उनकी ड्यूरेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है। अब ये वाला भी यहाँ पे सेम कहानी लेके आता है, सेम प्रोसेसर रखा गया है Ryzen five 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 double zero U processor, एक साल पुराना प्रोसेसर है, फिफ्टी थ्री थाउजेंड से दस रुपये कम में अवेलेबल है इंडिया में Amazon के ऊपर। अब ये वाला सेम प्राइस सेगमेंट में आ रहा है जहाँ पे हमें आइडिया पैड थ्री देखने के लिए मिल जाता है। तो आपकी चॉइस है, अगर आपको नया प्रोसेसर चाहिए तो go for the IdeaPad three, लेकिन अगर आपको एक साल पुराना प्रोसेसर चलेगा, मतलब अराउंड फिफ्टीन ट्वेंटी परसेंट परफॉर्मेंस कम चलेगी, तो आप एक बिजनेस सीरीज लैपटॉप ले सकते हैं with more ports, heavy durability और यहाँ पे एक अच्छा laptop overall experience in terms of speakers everything. तो Lenovo ThinkBook with the same eight G B five one two configuration fifty three thousand का इंडिया में Amazon के ऊपर अवेलेबल है। ये हो गई फिफ्टी और सिक्सटी थाउजेंड वाली प्राइस रेंज। अब हमें बात करते हैं मेरी पर्सनल फेवरेट सिक्सटी थाउजेंड के ऊपर वाली प्राइस रेंज, जहां पे हमारे पास में नंबर वन पे है एमएसआई का G F sixty three thin and light weight gaming laptop. ये वाला नंबर वन पे इंक्लूड करना चाहूंगा because amazing value for money deal है। यहाँ पे सिक्सटी एट थाउजेंड से दस रुपए कम में हमें latest i seven eleven generation one one eight double zero H वाला प्रोसेसर है, eight G B five twelve G B with the R T X thirty fifty four G B graphic card. तो मतलब अमेजिंग ग्राफिक परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा। प्रोसेसर एच सीरीज वाला है, बहुत ही हायर ग्रेड का प्रोसेसर इस लैपटॉप के अंदर यूज करा गया है। सिक्सटी एट थाउजेंड में amazing value for money deal है दोस्तों ये एमएसआई की। और दूसरे नंबर पे भी यहाँ पे एमएसआई का ही कटाना हमें देखने के लिए मिल जाता है। ये वाला सेम प्रोसेसर के साथ में आता है आई सेवन इलेवन जनरेशन के साथ में यहाँ पे, लेकिन एट जीबी के बदले सिक्सटीन जीबी रैम देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के बदले वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिल जाता है। ओवरऑल एक बेटर बिल्ड देखने के लिए मिल जाती है विद द कटाना लैपटॉप। यहाँ पे दोनों ही Laptops जी एफ सिक्सटी थ्री और M S I Katana RAM upgradable है, रैम भी अपग्रेड कर सकते हैं, एस एस डी भी बड़े इजीली अपग्रेड कर सकते हैं। Cooling system one of the best निकल के आ रहा है, स्पीकर्स काफ़ी अच्छे रखे गए हैं, बैकलिट कीबोर्ड है। तो दोनों ही Laptops यहाँ पे सेवन सिक्सटी थाउजेंड के ऊपर मेरे पर्सनल फेवरेट रहेंगे बिकॉज बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जा रहे हैं। और बाकी के Laptops भी आप कंसीडर कर सकते हैं इस, इस प्राइस रेंज के अंदर। अगर मैं सारे ही बताने जाऊंगा तो लिस्ट बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। यहाँ पे सिक्सटी थाउजेंड के ऊपर एल जी का ग्राम सीरीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी है, अल्ट्रा बुक सीरीज़ में आ जाता है। गेमिंग लैपटॉप में मैंने आपको दो बता दिए, बाकी गेमिंग के लिए आप और भी बहुत सारे अच्छे ऑप्शन है वो चूज़ कर सकते हैं। तो as I said L G Gram series है, एच पी की स्पेक्टर सीरीज़ है, ये वाली दुबई में बहुत ज़्यादा सस्ती मिलती है। आई फाइव वर्जन दुबई में अराउंड एटी थाउजेंड इंडियन रुपीज़ का अवेलेबल हो जाता है, लेकिन इंडिया में सेल में अभी भी बहुत अमेजिंग प्राइस में मिल रहा है। नाइन्टी फाइव थाउजेंड में आई फाइव एट फाइव वन टू वाला स्पेसिफिकेशन मिल रहा है हमें HP Spectre का। ये एच पी की अल्ट्रा बुक कन्वर्टेबल सीरीज़ है, तो ऑप्शनल आप ये वाला लैपटॉप कंसीडर कर सकते हैं। पेन के साथ में आता है, स्लीव है बॉक्स के अंदर, अमेजिंग एट टू टेन आवर्स की बैटरी लाइफ है। तो मतलब ये एकदम अलग ही चीज़ हो जाएगी, लेकिन प्राइस इसका एक लाख, एक लाख भी क्रॉस कर जाएगा अगर आप हायर स्पेसिफिकेशंस लेंगे तो।
और इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे सारे ही Laptops तो मैंने इंक्लूड कर दिए हैं एंड एज I said जो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दूंगा ना, वो लिंक्स मैं तीन चार दिन तक रेगुलरली अपडेट करता रहूंगा ताकि आपको बेस्ट डील मिल जाए अपने लिए in the Amazon Great Indian Festival sale. अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो या फिर कमेंट कर सकते हो, मैं एक्टिवली रिप्लाई कर दूंगा सेल के ड्यूरेशन में उस video के अंदर। एंड विद that side दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको video पसंद आई होगी। अगर आपको video पसंद है तो आप आगे भी इसी टाइप की video देखना चाहते हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, video को लाइक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं दोस्तों के साथ में। और फिर मैं आपसे मिलता हूँ अपनी अगली video में।